Good morning everyone my name is Richa Tiwari welcome to in my blog ये जो आपने सामने जो पौधा देख रहे हैं, ये lemongrass है। ये lemongrass का पौधा कुछ ऐसा दिखता है। lemongrass की पहचान ये है कि इसकी पत्तियों को हाथ में लेकर मसलने पर नींबू जैसा महक आता है। इसकी सूखी पत्तियों से बनने वाले पाउडर से हर्बल चाय बनाई जाती है। इसके अलावा इसका उपयोग मच्छर भगाने में भी किया जाता है। मैंने आप, आपको पिछली वीडियो में प्रॉमिस किया था कि मैं दस प्रकार के आपको greentea बनाना सिखाऊँगी बताऊँगी उनके बारे में। तो पहला मैंने आपको मिंट टी बताया था, ये lemongrass tea है। तो उसे बनाने के लिए आपको lemongrass, आप इसको सुखा के भी रख सकते हैं आगे मतलब जैसे रोज़ अगर आप कहीं और से ला रहे हैं गार्डन से या फिर कहीं दूर से ला रहे हैं तो आप इसको पत्तियों को लेकर आएँ, काट के उन्हें सुखा दें और आप लेमन जैसे चाय बनती है वैसे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं पत्ती की तरह। तो अभी तो मेरे पास फ्रेश है, मैंने आपको, आपने देखा मैं गार्डन से लेकर आई हूँ, बिल्कुल फ्रेश है। तो मैं कभी भी लेकर आ सकती हूँ, अगर आप इकट्ठा लाना चाहते हैं तो भी आप उसको ला के सुखा के घर में एज ए चाय पत्ती यूज़ कर सकते हैं। तो उसे बनाने का सबसे अच्छा तरीका है, आप दो कप पानी को गर्म कीजिए, उसमें थोड़ा सा lemongrass डालिए, थोड़ा अदरक डाल सकते हैं, लेकिन अभी बहुत गर्मी है यहाँ पे, hasimara में हूँ मैं अभी, बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसकी वजह से अदरक नहीं, अदरक काफ़ी गर्म होता है तो मैंने अदरक नहीं डाला, सिर्फ दालचीनी डाला है। आप चाहें तो इसके बदले में सहजन जो होता है, सहजन के पत्तियों को उस, उसको भी डाल सकते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है आपके किडनी के लिए, लंग्स के लिए, हर चीज़ के लिए अच्छा, वेट लूज़ के लिए। तो अभी फ़िलहाल तो बहुत गर्मी है, फिर मैंने वो डाला नहीं अभी, ना जिंजर ना अदरक डाला है और ना ही वो पत्ती डाला है। जब गर्मी थोड़ी ठीक हो जाएगी तो मैं आपको वो भी बता, बना के बताऊंगी कैसे बन, बनता है और कैसे क्या क्या फ़ायदा होता है उससे। उसके बाद फिर आप, मैंने ये शहद लिया है, आप चाहें तो वो चीनी भी ले सकते हैं, चीनी अगर नहीं है तो गुड़ ले सकते हैं। गुड़ से, गुड़ तो खैर सबसे अच्छा है, लेकिन अगर आपको उसको ऑप्शन नहीं है तो आप चीनी भी ले सकते हैं। मैंने शहद लिया, ये शहद बिल्कुल ऑर्गेनिक है, जो एक हमारे यहाँ के एक लोकल भैया ने हमें दिया था, बिल्कुल सामने से उन्होंने उतार के दिया है हमें ये मधुमक्खी का छाता जो लगा हुआ था वहाँ से उन्होंने निकाला, वहाँ से दिया है। तो आप इस तरह जब ये खौल जाए तो आपको शहद डाल के और उससे चाय को छान लेना है। आप देख रहे हैं कैसे खौल रहा है ये। अब मैं आपको ये बताऊंगी कि lemongrass पीने से होता क्या, lemongrass का चाय पीने से होता क्या। इसे आप कब लेंगे? जब सुबह खाली पेट ले सकते हैं आप, सुबह खाली पेट सबसे अच्छा रहेगा आपके लिए। ये आपके जो पाचन में सुधार करेगा, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, वजन घटाने में मददगार है, स्किन और बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, तनाव और चिंता में भी कमी आती है।
lemongrass को क्या रोज़ पीना सही रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। lemongrass का जो टी है ना, आप रोज़ सेवन कीजिए, बहुत अच्छा रहेगा आपको गैस के लिए, पेट में ऐठन, कब्ज, पेट दर्द जैसी समस्याओं के लिए बहुत ही अच्छा है ये। इसे फेस पे भी लगाया जाता है, ऐसे ना उसको पीस के फेस पे भी लगाते हैं, बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। हो सके तो आप अपने गार्डन में भी इसे लगाएँ, बहुत ही अच्छा है। सुबह में, शाम में कम से कम दो से तीन बार आप इस चाय को पी सकते हैं और पीजिए और मुझे बताइए कैसा रहा ये चाय आपके लिए। Thank you.